जैसा कि ISER 2021 फिफ्ट राउंड के अलाट्मेंट 25 नॉमबर को होने थे KPI चैनल के and SCB चैनल का 26 नॉमबर को होना था and इसकी डेदलाइन थी 29 नॉमबर KPI चैनल की and SCB के भी 29 नॉमबर को थी but ISER KPI चैनल 24 नॉमबर को ही रिलीज कर दिया गया जैसा कि ऑफिशल अपसाइड के अपडेट आ रहा है फिफ्ट एंड लाश्ट राउंड के उपडेट चैनल लाइब नॉ and इसकी 28 नॉमबर एक दिन पहले लग दी गई है and SCB चैनल का मुझे लगता है कि कल अलाट हो जाएगा इसको कौन सी सीट मिले हुए है इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बताइए and कौन सा ICER से कौन सा ICER अपग्रेड हुआ है वो भी इस वीडियो के नीचे बताइए and कितनी rank थी आपकी किस rank पर आपको कौन सा college मिला हुआ ये भी बताईए इस वीडियो के नीचे कमेंट करके एक दिन पहले ही कर दिया गया एंड कुछ बच्चों को इमेल जैसा भी आ रहा था कि seat acceptance fees वगारा के बारे में डाउट आ रहा है तो 28 नमबर तक last date है seat acceptance fees पे कर दीजे वरना आपके admission cancel हो जाएंगे एंड जिन भी बच्चों को अभी तक seat नहीं मिली हुई है जैसा कि third round के बाद काफ़ी सारी seats खाली थी एंड जो के वी आई चैनल एंड आई टीजे जनल से स्वीड बसती है वो transfer कर दी जाती है सीवी चैनल तक फिफ्ट राउंड के बाद ही मुझे लगता है एक या दू राउंड और होंगे या स्पार्ट राउंड होगा जब भी कुछ होता है मैं आपको अबडेट कर दूँगा बट स्पार्ट राउंड होना कंफर्म है एंड स्पार्ट राउंड में काफी पीछे राउंड तक ऑलेज मिलता है जिसकी जो भी रैंक है इस वीडियो की नहीं चेक कमेंट करके बता ही चलिए मिलते है नेक्ट वीडियो में बाई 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 जो जरी कि दिया